Redmi Note 5 Pro के लिए MIUI 13 का एक और बिल्ड आया हुआ है और ये चाइना बीटा बिल्ड है, चाइनीज़ बेस्ड है। तब इसके अंदर जैसे कि चाइनीज़ वाले में थोड़ा एक्स्ट्रा फीचर मिल जाते हैं और यहाँ पे क्या है कि इसके अंदर आपका थोड़ा सा ज़्यादा बेटर रहने वाला है। अगर आप पिछला जो पिछला वाला बिल्ड था यानी कि MIUI 13 का जो फर्स्ट वीडियो बनाया था रिव्यू का, तो उससे थोड़ा आपको बेटर ज़रूर देखने को मिलेगा। ये इसकी जो स्मूथनेस है थोड़ी बेटर मिल जाती है और गेमिंग बाकी सारी चीज़ों में कैसा AOD आपका इसके अंदर भी वर्किंग रहेगा। बाकी क्या कुछ है उन सभी के बारे में बताऊंगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, आपको बग्स एंड फीचर्स सभी के बारे में पता चलेगा। बाकी इंस्टॉलेशन आपका बिल्कुल सेम टू सेम रहेगा, नॉर्मल इंस्टॉल करना, इसके अंदर कोई भी अलग से जेएफ फ्लश करने की ज़रूरत नहीं, इसके अंदर इंक्लूडेड है। तो सिर्फ आपको रोम फ्लश करना है, वाइप कैच करके रिबूट करना, जैसे कि वाइप करके करते हैं। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं क्या कुछ हमें मिलने वाला है यहाँ पे। तो सबसे पहले चलते हैं माई डिवाइस में। तो MIUI 13 का 21.12.28 देखने को मिल जाता है। ये वीटा है, चाइना वीटा। ऑल स्पेक्स के अंदर ओवरक्लॉक्ड है, जो कि ओवरक्लॉक्ड ही है। ये एंड्रॉयड वर्जन 11 है और सिक्योरिटी पैच दिसंबर 2021 की देखने को मिल जाती है। और इसके अंदर कर्नल में डीगल का वर्जन 16 मिलता है और ये ओल्ड कैम है, तो अगर आप कर्नल फ्लश करना चाहो तो ओल्ड कैम वाला फ्लश करना। बाकी इसके कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर कास्ट का बग रहेगा, वो काम नहीं करता। और wallpaper एंड पर्सनलाइजेशन के अंदर जाते हो तो यहाँ पे आपको जैसे कि ये wallpaper का सेक्शन मिल जाएगा। तो सुपर wallpaper तो देखने को नहीं मिलता, पर यहाँ पे जैसे कि ये आपको ये कुछ यहाँ पे डायनेमिक वॉलपेपर्स देखने को मिल जाएंगे। हालांकि वही पिछले वाले की तरह इसके अंदर भी है कि अप्लाई करोगे तो कभी कभार फ्रीज जैसा wallpaper आता है, यानी कि एनिमेशन देखने को नहीं मिलेगा। रिबूट करो तो फिर काम करता है, कभी कभार फिर काम नहीं करेगा। तो ये इशूज़ अभी आपको देखने को मिल जाएगी इसके अंदर में भी। तो यहाँ पे आपको सेम चीज़ देखने को मिल जाती है। बाकी wallpaper सारे लेटेस्ट ही MIUI 13 के जो हैं वही सभी आपको यहाँ पे भी मिल जाते हैं। और अगर आप जाते हो इसके थीम्स के अंदर में तो थीम्स आपके यहाँ पे थीम स्टोर मिल जाता है, इंपोर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है Android 11 में जैसे कंफर्टेबिलिटी वाला शो करता हो शो करेगा। और इसके अंदर जो फिंगरप्रिंट का एक सेक्शन है, हालांकि आपके लॉक स्क्रीन में फिंगरप्रिंट आइकन तो शो नहीं करता, लेकिन इसकी वजह से जो है आपका ब्राइटनेस अगर आप देखोगे तो ब्राइटनेस लो आज लॉक स्क्रीन के अंदर देखने को मिल जाती है। तो मे भी आगे के अपडेट्स में भी फिक्स किया जाएगा, अभी फिलहाल ये चीज़ देखने को मिल जाएगी। Always on display lock screen के अंदर में ऑलवेज ऑन बिल्कुल अच्छे से काम करे और आप बाहर से भी इसके स्टोर से भी डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो, इसमें दिक्कत नहीं आ रही हो, बिल्कुल इस तरीके से काम कर रहा है। जैसा कि आप देख ही सकते हो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रही है। और फिर टैप टू बैक भी काम कर रहा है, चार्जिंग एनिमेशन एक आप मिल जाता है। और यहाँ पे फ़िलहाल इसे जो है मैं ऑफ़ कर देता हूँ, ये जो है गलती से ऑन हो गया लॉन्च कैमरा और यहाँ पे पॉकेट मोड। तो अब हम यहाँ पे चलते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ। तो डिस्प्ले के अंदर रीडिंग मोड, कलर स्कीम दोनों ही काम कर रहा है। रिफ्रेश रेट वाला हमारे लिए बिल्कुल भी काम का नहीं है, रोटेशन काम कर रहा है। साउंड एंड वाइब्रेशन में अगर आप जाते हो तो यहाँ पे भी सारी चीज़ें आपकी वर्किंग रहेगी। साउंड इफेक्ट भी वर्किंग है, लेकिन सिंगल यहाँ से इनेबल करोगे तो नहीं काम करेगा। सोमी पार्ट्स के अंदर डायरेक्ट साउंड है उसको इनेबल करके रखना, तभी ये जो है काम करेगा, जो कि आगे बता दूंगा।
बाकी कंट्रोल सेंटर स्टाइल आपका ओल्ड एंड न्यू मिल जाएगा एंड स्टेटस बार हो गया जिसमें कनेक्शन स्पीड है, सारी चीज़ आपको मिल जाएगी। हाइड नोच के लिए जो कि आपके यहाँ पे नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर में था। होम स्क्रीन में जाओगे तो यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन मिल जाएगा, home screen search bar default एक मिल जाता है और सिस्टम नेविगेशन के अंदर ये कुछ सेटिंग्स मिल जाएगी। हालांकि ये जो है अच्छे से काम करे, इसमें कोई भी एनिमेशन लैग नहीं मिल रहा है। अगर आप यहाँ पे देखोगे डायरेक्ट ये ओपन हो रहा है, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं हो रही, बस स्विच करने में हल्का सा कुछ सेकंड का जो डिले है वो रहेगा, बाकी ऐसा कुछ दिक्कत नहीं आ रहा है। एनिमेशन लैग को लेकर के बिल्कुल स्मूथ काम कर रहा है। और फिर नीचे यहाँ पे डोंट शो टेक्स्ट मिल जाता है जैसे कि उसमें भी था, तो यहाँ पे जो है बैक हो गया, लेकिन इससे कोई दिक्कत नहीं, अप्लाई हो जाता है। तो आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो ये जो है आपका बिल्कुल अप्लाई हो जाता है इसके अंदर में। तो आप यहाँ पे डोंट शो टेक्स्ट वाला भी चाहो तो यूज़ कर सकते हो, जिसमें टाइटल्स देखने को नहीं मिलते आपके आइकन्स के। और जैसे कि हम यहाँ पे इनेबल इसे डिसेबल किए तो शो करने लगा, तो इस तरीके से मिल जाएगा। और नीचे में अरेंज आइटम इन रिसेंट भी देखने को मिल जाता है। वहीं फिंगरप्रिंट के अंदर जाओगे तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाली, फिंगरप्रिंट फेस अनलॉक दोनों अच्छे से काम कर रहा है। और ये सिक्योरिटी इसके अंदर भी आपको मिल जाती है यहाँ पे, जिसमें अर्थक्वेक ये सारी चीज़ें दी गई है। तो अभी ये सब अर्थक्वेक के लिए तो फिलहाल अर्थक्वेक ही आना पड़ेगा, तभी पता चलेगा कि आता है काम कर रहा है कि नहीं। बाकी तो सब कुछ सेम ही है यहाँ पे। और फिर अगर हम चले प्राइवेसी प्रोटेक्शन तो ऐसे आपका वो लेटेस्ट ही रहेगा। बाकी बैटरी की बात करें तो बैटरी के अंदर पावर मोड जो कि परफॉर्मेंस मोड वो आपको देखने को तो नहीं मिलता, लेकिन बैटरी पिकअप भी आपको नॉर्मल ही मिलती है, ज़्यादा अच्छी नहीं रहेगी। तो अगर आप चाहते हो बैटरी अच्छी चाहिए तो नॉन ओसी कर्नल फ्लश कर देना ओल्ड कैम में, तो ज़्यादा बेटर बैटरी मिलेगी। वहीं ऐप्स के अंदर मैनेज होम स्क्रीन शॉर्टकट काम करे, पर इसके अंदर डुअल ऐप आपको नहीं मिलेगा। ऐप लॉक है, ऐप लॉक यूज़ कर पाओगे, बट डुअल डुअल ऐप जो है देखने को नहीं मिलेगा। एडिशनल सेटिंग्स के अंदर लैंग्वेज की बात करें तो लैंग्वेज भी ज़्यादा नहीं मिलेगी इसके अंदर में, जैसे कि चाइनीज़ वाले में ज़्यादा लैंग्वेज नहीं मिलती है, तो बस यही लैंग्वेज है जो कि यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। बाकी एलईडी लाइट काम कर रहा है, मेमोरी एक्सटेंशन बिल्कुल भी काम नहीं करने वाला है। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स में मिल जाती है। और एआई वाला तो फिलहाल पूरे चाइनीज़ ही समझेगा, तो हमारे किसी काम का नहीं। और स्क्रीन टाइम फोकस मोड मिल जाएगा। स्पेशल फीचर्स के अंदर स्लाइड साइड बार मिल जाता है जो कि आपका पहले ही ऐड हो चुका था, तो ये भी मिल जाता है। टैब प्लस मिल जाता है, फ्लोटिंग विंडो, सेकंड स्पेस इसके अंदर नहीं मिलेगा यहाँ पे। और आपका प्राइवेसी प्रोटेक्शन लैब देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि आपको स्पेशल फीचर मिल जाती है। और यहाँ पे आपका सेकंड स्पेस नहीं रहने वाला है। बाकी नीचे फिर अकाउंटेंट सिंह है। ऐप बोल्ट आपको कुछ इस तरीके से मिल जाता है, लेटेस्ट वैसे देखने को मिल जाता है ऐप बोल्ट इसके अंदर में, जैसे कि चाइनीज़ वाले में मिलता है। तो इसके अंदर भी ऐसी कोई दिक्कत हमें देखने को नहीं मिलती। वहीं कंट्रोल सेंटर की बात करें तो कंट्रोल सेंटर भी बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है, स्वाइप भी हो जाता है और वाईफाई प्लस हॉटस्पॉट भी आप आराम से यूज़ कर पाओगे। तो यहाँ पे फिलहाल मुझे कोई दिक्कत देखने को नहीं मिली है। और इसके अंदर आपको सोमी पार्ट्स मिल जाएगा। बाकी आप देख सकते हो ये सभी टाइल्स देखने को मिल जाता है। सोमी पार्ट्स है, एफ इन्फो है और सोमी पार्ट्स के भी दिए गए कुछ कुछ आपके एम आई ए आई वाले दिए गए जो कि चाइनीज समझने वाला है, तो हमारे किसी काम का रहेगा ही नहीं। एंड सोमी पार्ट्स की बात करें तो ये कुछ इस तरीके से मिल जाता है। वाइब्रेशन एंड टॉर्च ये सारी चीज़ें कंट्रोल कर पाओगे। स्पेक्ट्रम प्रोफाइल भी मिल जाता है। और फिर नीचे में ही आपको टच बूस्ट देखने को मिल जाएगा, स्मार्ट चार्जिंग है, थर्मल मिल जाएगा और यहाँ पे आपको क्लियर स्पीकर मिल जाता है और डायरेक्ट साउंड एनहेंसर, इसी को आपको इनेबल कर लेना है क्योंकि ये काम करे डायरेक्ट साउंड। और इसको इनेबल करने के बाद आप जो नॉर्मल साउंड इफेक्ट दिया गया है माई साउंड, उसको भी आप यूज़ कर पाओगे। वॉल्यूम पैनल आपका यहाँ पे नॉर्मली रहने वाला है, फोर पैनल जैसे कि मिलता है।
और फिर यहाँ पे पावर मेन्यू भी आपको नॉर्मल ही मिल जाएगा, बिल्कुल लेटेस्ट। ऐप ओपनिंग के अंदर एनिमेशन देखने को नहीं मिलता इसके अंदर में, आप देखोगे तो डायरेक्ट ये ओपन हो रहा है। तो यहाँ पे आपको दिखा दूँ तो डायरेक्ट ये ओपन हो रहा है, हालांकि फास्ट ओपन हो जा रहा है, लेकिन यहाँ पे आपका ये जो है डायरेक्ट ओपन होता है। एनिमेशन लैग, एनिमेशन लैग तो ऐसे आपको इसके अंदर नहीं मिलेगा, एनिमेशन है नहीं, लेकिन ऐसे भी अगर हम बात करें तो ऐसे भी लैगिंग नहीं मिलती, काफ़ी अच्छे जो है काम कर रहा है। बाकी फिर रैम इसके अंदर में 1.5 या फिर 1.6 जी बी तक आपको फ्री देखने को मिल जाएगी फोर जी बी के अंदर में, जो कि ठीक है, इतना आपको मिल जाता है। और इसके अंदर में आपको यूट्यूब वेंच भी आपको प्री इंस्टॉल मिल जाएगा। यूट्यूब बेंच के अंदर भी आपको आईडी अपनी लॉगिन करके कर, लॉगिन करनी पड़ेगी, तभी जो है काम करेगा आईडी वाईडी उसके अंदर। एंड यहाँ पे आपका जो ये माइक्रो जी वाला नोटिफिकेशन है तो सिंपली इसके सेटिंग में आके थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे सोल सिस्टम कर ऐप कर देना। सिंपली यहाँ पे आपका वेंस्ट वाले पे रिस्ट्रिक्ट बैकग्राउंड एक्टिविटी को कर देना और रिस्टार्ट कर देना डिवाइस, तो ये नोटिफिकेशन चला जाएगा। अगर फिर भी अगर दिक्कत है तो सिंपली इस पर होल्ड करके डायरेक्ट नोटिफिकेशन ही इसका बंद कर देना, सबसे अच्छा यहाँ इसे ख़त्म कहानी। एंड अब बात करते हैं यहाँ पे कैमरे के बारे में, तो यहाँ पे MIUI 11 का ही कैमरा मिलेगा। वाटर मार्क बिल्कुल अच्छे तरीके से काम करा, बस इसके अंदर थोड़ा सा डिले वाला इशू है, जैसे कि आप किसी भी सेक्शन में जा रहे हो थोड़ा सा फ्रीजिंग इशू रहता है, थोड़ा थोड़ा वेट करना पड़ेगा, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे भी। लेकिन इसका जो पेनोरमा मोड है काम नहीं कर रहा है, तो पेनोरमा मोड का बग रहेगा। पोर्ट्रेट मोड ऐसे काम कर रहा है इसके अंदर में, डिवाइस वाटर मार्क भी वर्किंग है, पर पेनोरमा मोड काम नहीं करता, ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है, तो इसका एक बग देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। और अब चलते हैं यहाँ पे अगर हम वीडियो की तरफ, तो वीडियो की जो क्वालिटी आपको इसके अंदर मिल जाएगी वो फोर के थर्टी एफ पी एस तक मिल जाती है, लेकिन टेन एटी तक हमारा जो है काम करेगा अच्छे से। और फिर यहाँ पे आपका जी कैम बिल्कुल अच्छे तरीके से काम करा, और एप्लीकेशन भी यहाँ पे कुछ चाइनीज़ मिल जाते हैं जिनको सिंपली आप चाहो तो अनइंस्टॉल कर सकते हो, और रिस्टोर इसके अंदर आएगा। जैसे कि यहाँ पे जो है रोम फ्लश करोगे तो रिस्टोर आएगा, तो रिस्टोर कर लेना। काफ़ी सारे यहाँ पे आप देख सकते हो सब पे ब्लू टिक है, सब रिस्टोर हुए हैं। तो यहाँ पे आपका जैसे कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग की बात करें, इसके अंदर एफएम नहीं मिलता है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग की बात करें तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग की जो आपकी एफपीएस है नाइन्टी एफ पी एस तक देखने को इसके अंदर में मिल जाता है। और फिर यहाँ पे अगर हम चले सिक्योरिटी के अंदर में, तो यहाँ से आपको गेम टर्बो के अंदर जाना है। कुछ इस तरीके से ये गेम टर्बो मिल जाएगा। हालांकि एप्लीकेशन जैसे कि आप देखोगे तो लेटेस्ट सभी हैं, तो इस तरीके से आप गेम टर्बो जो है यूज़ कर पाओगे। और फिर अगर आप जाते हो इसके गैलरी के अंदर में, तो गैलरी भी वैसे आपको लेटेस्ट ही इसके अंदर देखने को मिल जाती है, जिसमें एडिट में भी फिल्टर आपको लेटेस्ट वैसे मिल जाएंगे यहाँ पे। और अगर हम यहाँ पे बात करते हैं इसके स्काई की, तो देखने को नहीं मिलेगा इसके अंदर में, लेकिन प्रोटेक्टिव वाटर मार्क हो गया, ये सब जो अभी लेटेस्ट फीचर देखने को मिलते हैं वो सभी आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे रिकॉग्नाइज टेक्स्ट भी देखने को मिल जाता है, तो ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी, इनमें दिक्कत नहीं है। और मीडिया टाइप भी उसे नीचे आपको मिल ही जाएगा। बाकी अगर हम बात करें प्ले स्टोर की, तो प्ले स्टोर भी इसके अंदर सर्टिफाइड है, यानी कि सेफ्टी नेट आपका बिल्कुल पास है इसके अंदर में, तो बैंकिंग ऐप यूज़ करने में दिक्कत नहीं आएगी, आप आराम से यहाँ पे यूज़ कर पाओगे। बाकी इसके बारे में तो आपको बता ही दिया टूल्स के बारे में। वहीं ओके गूगल की बात करें तो इसको टेस्ट किया, लेकिन ये जो है काम नहीं कर रहा है, तो इसका एक बग आपको देखने को इसके अंदर में मिल जाएगा।
और इसके अंदर में क्रोम आपका क्रैश करेगा बार बार, तो सिंपली इसको अपडेट कर देना। वेब व्यू को अपडेट करने के बाद क्रोम को अपडेट कर देना प्ले स्टोर से, तो ये आपका फिक्स हो जाएगा। एंड अब बात करें कॉलिंग की, तो कॉलिंग यूआई आपको जो है कुछ इस तरीके से मिलेगी, जिसमें कैरियर सर्विस दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितना मिनट बाद की वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी, टॉपअप बैलेंस ये सब तो शायद तक ही कोई यूज़ करेगा। पर नीचे आपको यहाँ पे जो है सेलेक्ट इंटरफेस का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आप यहाँ पे इसका थोड़ा इंटरफेस चेंज कर सकते हो, यानी कि आपको ओल्ड वाला यूज़ करना है या फिर न्यू वाला। अभी जो हम यूज़ कर रहे थे न्यू वाला था, बाकी ओल्ड वाला अगर आप यूज़ करना चाहो तो ओल्ड भी यूज़ कर सकते हो। ओल्ड में क्या होगा कि आप जाओगे तब आपको वहाँ पे एक सर्विस कैरियर सर्विस आपको ऊपर देखने को नहीं मिल रहा है, कॉन्टैक्ट और रिसेंट ही मिल जाता है। नीचे फिर आपको इस लाइन पे देखने को मिलेगा कैरियर सर्विस, इस तरीके से आप जा पाओगे। तो ये आपको यहाँ पे मिल जाता है कुछ इस तरीके से। वहीं अगर हम बात करें यहाँ पे इसके अंदर अपडेटर भी है, जो कि आपको नहीं पहले नहीं बताया था, अभी बता देता हूँ। इसके अंदर अपडेटर भी है, हालांकि अपडेटर हमारे किसी काम का नहीं है, लेकिन आप यहाँ पे क्या कर पाओगे, हालांकि आप देखोगे व्हाट्स न्यू तो यहाँ पे ये भी नहीं दिखा रहा है। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे थ्री डॉट पे आपको रिबूट टू रिकवरी मिल जाएगी, क्योंकि इसका पावर मेन्यू एक्सटेंड नहीं होगा, तो यहाँ से आप चाहो तो कर पाओगे। बाकी अपडेटर वैसे हमारे काम का नहीं है। कॉलिंग की बात करें तो कॉलिंग के अंदर भी एआई जैसे कि मिल जाते हैं, एआई कॉल असिस्टेंट, जो कि काफ़ी सारी चाइनीज़ वाली वीडियो में आपको पहले ही बताया था कि पूरी तरीके से चाइनीज़ ही समझता है, तो ये भी हमारे किसी काम का नहीं रहने वाला। सबटाइटल लिखता है, जो भी बात करोगे एआई ये सारी चीज़ें हैं, तो ये हमारे काम का नहीं है। बाकी इसके अंदर वोल्टी काम कर रहा है, वीडियो कॉल का बग रहेगा, Bluetooth audio media and calling दोनों पर ही काम कर रहा है, और प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी इसके अंदर बिल्कुल फिक्स मिल जाता है। वाईफाई कॉलिंग काम नहीं करेगा। एंटूटू स्कोर 1,46,542 देखने को मिला, जबकि ये ओवरक्लॉक्ड है, दो बार टेस्ट के लेकिन सेम रिजल्ट देखने को मिला। यहाँ पे नॉन ओसी की तरह स्कोर आया है। और यहाँ पे एक चीज़ और दिक्कत है कि यहाँ पे नो सीपीयू थ्रोटलेट, जो कि हमारा यहाँ पे सीपीयू थ्रोटलेट जो है देखने को नहीं मिल रहा कितने परसेंट मिला, पर यहाँ पे ग्राफ अगर देखोगे तो काफ़ी तगड़ा, इसको भी तीन बार टेस्ट किया लेकिन ग्राफ इसी तरीके से आ रहा है, जो कि काफ़ी तगड़ा ग्राफ है। तब गेमिंग के बारे में आपको आगे ही बताऊंगा किस तरीके से मिलने वाली है इसके अंदर। वहीं गेम टर्बो की बात करें तो गेम टर्बो इसका जो है यहाँ पे कुछ इस तरीके से लेटेस्ट मिल जाता है, बट यहाँ पे वॉइस चेंजर का ऑप्शन नहीं है। और ये Mi Note 10 सपोर्ट किया, अगर वॉइस चेंजर होता तो वर्किंग रहता। बाकी ग्राफिक स्मूथ पे 90 परसेंट, बैलेंस पे हाई और एचडी पे हाई तक देखने को मिल जाते। तो हम यहाँ पे स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे खेलने वाले हैं। और इसके अंदर एक चीज़ और आपको बता दूं, अगर किसी को एसडी कार्ड की प्रॉब्लम आ रही है, एसडी कार्ड काम नहीं कर रहा है, एसडी कार्ड की प्रॉब्लम है, तो सिंपल आप जो है इसके अंदर कर्नल को चेंज कर देना, उसके बाद आपकी वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। बाकी इंस्टॉलेशन के बारे में भी, रोम के इंस्टॉलेशन के बारे में भी बता दिया, वैसे तो डिस्क्रिप्शन पे आपको एक वीडियो मिल जाएगी, तो बिल्कुल सेम इंस्टॉलेशन रहेगा, क्योंकि इसके अंदर आपको जो है जैसे कि चाइना वाले में अलग से जीएफ फ्लश करना पड़ता है, तो इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं करना पड़ेगा। जैसे कि इसके अंदर इनबिल्ड किया गया तो इसलिए आपको सिर्फ रोम ही फ्लश करना है, कोई अलग से जीएफ फ्लश करने की ज़रूरत नहीं, इसके अंदर ऑलरेडी इंक्लूडेड है, तो आपको फ्लश करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तब बात करें परफॉर्मेंस को लेकर के, तो परफॉर्मेंस के मामले में जैसे कि आप ग्राफ देखे थे तो बिल्कुल same to same AnTuTu score को इग्नोर करो, क्योंकि एन टू टू स्कोर 1,46,000 दो बार जैसे कि आपको बताया चेक किया 1,46,000 देखने को मिला। लेकिन इसके अंदर जो आपका ग्राफ देखने को मिल रहा है सीपीयू वाला, उसके अंदर भी परसेंटेज तो नहीं दिखा, लेकिन ग्राफ जितना तगड़ा देखने को मिला है उसी तरीके से परफॉर्मेंस भी इसके अंदर देखने को मिलने वाली, क्योंकि इसके अंदर अभी Android 11 की जितनी भी रोम अभी देख रहे हो आप, उन सभी से बेटर गेमिंग के मामले में देखने को मिल जाएगी। हालांकि कुछ बग्स आपको इसके अंदर अभी मिल जाता है अभी, जैसे कि फर्स्ट सेकेंड फर्स्ट सेकेंड बिल्ड इस तरीके से तो आ ही रहा अभी MIUI 13 के।
तो यहाँ पे अगर हम परफॉर्मेंस की देखें तो ज़रूर आपको अभी की जो Android 11 बिल्ड देखने को मिल रही है उनसे बेटर परफॉर्मेंस गेमिंग देखने को मिलने वाली है। इसके अंदर जो गेमिंग परफॉर्मेंस है काफ़ी तगड़ी और काफ़ी स्मूथ देखने को मिलने वाली है। तो आपको एक बार ट्राई करना और कमेंट करके ज़रूर ये चीज़ बताना कि मैं जो कहा था सच है कि नहीं, क्योंकि इसके अंदर परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छी लगी है। और एक चीज़ और आपको बता दूं कि यहाँ पे Android 10 वाली भी रोम से जो है कंपेयर मत करना, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ Android 10 वाले से कंपेयर अभी मत करना। Android 11 जैसे मैं बोला हूँ कि Android 11 वाली जो रोम है उनके मुकाबले अभी अगर आप देखोगे Android 11 की जो MIUI रोम है उनसे ज़रूर आपको बेटर परफॉर्मेंस के साथ देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी स्मूथ रोम है। ऐसे भी इसके जो बाकी एनिमेशन है काफ़ी अच्छे, हालांकि इसके ऐप ओपनिंग के टाइम पे एनिमेशन देखने को नहीं मिलता जो कि आपको बताया इसके अंदर। बाकी एसडी कार्ड की प्रॉब्लम आए तो सिंपली कर्नल चेंज कर देना, और अगर आपको बैटरी थोड़ी ज़्यादा चाहिए तो उसके अंदर भी आपको कर्नल चेंज करके सिंपली ये ओवरक्लॉक्ड है तो नो नॉन ओसी वाला जो है फ्लश कर देना है, ओल्ड कैम कर्नल फ्लश करना है। तो बस यही था आज इस वीडियो के अंदर में। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। और अगर आपको कुछ पूछना होगा तो उसके लिए हमारे टेलीग्राम का भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे है और कमेंट में भी आप पूछ सकते हो। तो बस यही था आज की इस वीडियो के अंदर। Thanks for watching.